हेलो एवरिवन, माई नेम इस प्रेक्षा कौशिक और आज हमने यह रीन डिटेक्टर बनाया है इसका बेसिक प्रिंसिपल यही है कि यह जो ब्लेड से यूज किये गए है यह आपर यह एज असेंसर वाटर ड्रॉपलेट्स को सेंस करके एक बज़र को ट्रिगर करते हैं यान कि हमें एक अलाम मिल जाता है जैसे ही बारिश आने वाली होती है जब भी रेंड्रॉप्स इन ब्लेड के उपर गिरते हैं तो इस बज़र के थूँ एक आवाज आती है और इसके अंदर हमने एक एलिटी लाइट फिक्स कर रखी है जिससे हमें एक अलाम मिल जाता है घर के अंदर बैठे बैठे कि बाहर बारिश होने वाली है जो हम उसके अकॉर्डिंग स्टेप्स ले सकें तो इसमें मैंने ये कार्ट बोर्ड रोल एज पॉल यूस किया हुआ है इसके उपर तो ब्लेड लगा रखे हैं और ये वायर्स के थूरू कनेक्शन किया हुआ है जब हम इसके उपर पानी की कुछ ड्रॉपलिट्स डालेंगे इन ब्लेड के ऊपर और स्विच ओन करेंगे तो ये बजर आवाज देगा ये इस तरह से कुछ आवाज करेगा तो इस तरह से काम करता है और ये ट्री हाउस हमने बनाया हुआ है ये अरीन वाटर हार्विस्टिंग को यहां से जो स्लोप के थूरू वाटर आके यहां इस पाइप के थूरू इस वैसल में कलेक्ट हो रहा है जो की फर्दर यूज के लिए काम आ सकता है बाद में तो इस तरह से हमने कुछ बनाया हुआ है और इसमें जो वेस्ट मेंने यूज किये हैं ये काड़ बोर्ड रोल जो कि किसी के भी घर पे available हो as a waste हम इसको use कर सकते हैं यह used blades हमने use किये हैं यह पुराने wire हमने use किये हैं ice cream sticks जो सभी fake देते हैं हम लोगोंने यह उन्हीं को use किया है यहाँ पर यह used aluminum foil है mat stick से हमने यह table and chair बनाए है for decoration purpose और यह पिस्ता के छिलके हमने use किये हैं for decoration तो overall सभी कुछ हमने waste से ही बनाया है so this was my project thank you very much